Hello dear students, कैसे हैं आप लोग? होप आप सभी लोग फिट एंड फाइन होंगे और अपनी shorthand को भी ऑनेस्टली मैनेज कर रहे होंगे। आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आई हूँ shorthand से रिलेटेड, इसमें मैं आपको बुक एक्सरसाइज 87 एक्सप्लेन करने वाली हूँ। ये एक्सरसाइज आपकी जो दी गई है, यहाँ पर हिंदी, संस्कृत कई सारे ऐसे वर्ड आए हुए हैं या फिर राष्ट्रभाषा से रिलेटेड, जिनको कि बेसिकली आज की Editorial का भी अगर हम रेफरेंस लें तो अच्छा खासा कंसेप्ट यूज़ होता है। तो इस एक्सरसाइज में मैं उन्हीं वर्ड्स पे काम करूंगी और आपको उनके शॉर्ट आउटलाइन बताऊंगी। कोशिश करूंगी कि शब्दों को शॉर्ट आप कैसे करें ताकि आप इजीली अपनी shorthand को लिख पढ़ पाएँ। तो यहाँ पर जो एडवांस फॉर्मेट बनेगा प्लीज़ उस पर ज़रा फोकस कीजिएगा, उसकी उन आउटलाइंस को ध्यान से देखिएगा ताकि आप समझ पाएँ और आसानी से उनको बना पाएँ। कोई भी आउटलाइन प्रॉपर प्रैक्टिस में लेने के लिए ज़रूरी है कि आप उसको कम से कम 3 से 4 बार सेपरेटली बनाएं। अगर आप आउटलाइन की सेपरेट प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आप वो रिजल्ट नहीं पा पाएंगे जो कि आपकी रिक्वायरमेंट में मस्ट है। तो कोशिश कीजिए, सेपरेट प्रैक्टिस कीजिए ताकि आपकी आउटलाइन का कंसेप्ट आपको क्लियर हो जाए, आपको समझ में आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की dictation की प्रैक्टिस। तो यहाँ पर जो सबसे पहला वर्ड आ रहा है ये है राष्ट्रभाषा। तो हम इसको किस तरह से लिखेंगे, देखिए राष्ट्र और भाषा दो शब्द को कंबाइन करके हमने इसको बनाया हुआ है। तो यहाँ पर राष्ट्र शब्द को यूज करेंगे और उसमें ही भाषा, राष्ट्रभाषा आप ऐसे भी लिख सकते हैं और आप राष्ट्रभाषा शब्द को इस तरह से भी लिख सकते हैं, राष्ट्रभाषा, सॉरी राष्ट्रभाषा। ये दो फॉर्मेट हैं, आपको जो ज़्यादा इजी लगता है आप उसको अप्लाई कर सकते हैं। तो राष्ट्रभाषा हिंदी की स्वरूप वही होगा जिसमें समस्त, जिसमें समस्त भारतवर्ष, तो भारतवर्ष के निवासी, ना व और स, ठीक है, निवासी सुगमता से अपने विचार, देखिए कोई भी डाउट हम साउंड रिप्रेजेंट करने में हमें प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अगर हम साउंड्स को रिप्रेजेंट कर देते हैं तो वो हमारे लिए एक इजी फॉर्मेट बन जाता है समझने के लिए। बट अगर आप उसको रिप्रेजेंट नहीं करेंगे, अगर आप उसको नहीं बताएंगे कि ये किस चीज़ के लिए अप्लाई किया है, तो वो आपके लिए ज़्यादा टफ पड़ जाएगा पढ़ने में। तो अपने विचार को व्यक्त करते, कर सकेंगे। तो देखिए हमने लिखा व्यक्त, तो व्यक्त, सॉरी व्यक्त कर सकेंगे।
जो लोग कंबाइन कर दिया, यह कहते हैं कि राष्ट्रभाषा से संस्कृत, ऐसे भी लिख सकते हैं, और संस्कृत आप ना को ना की तरफ संस्कृत, ये दो फॉर्मेट हैं, दोनों में से जो आपको ज़्यादा सही है वो अप्लाई कर सकते हैं। शब्दों का अधिक से अधिक बहिष्कार, तो देखिए बहिष्कार किया जाना चाहिए, तो हमने लिखा किया जाना चाहिए। वे लाइन पर आ जाएगा, वे कदाचित यह बात भूल जाते हैं, यहाँ अपने भूल जाते हैं कंबाइन कर दिया कि वर्तमान समय, तो वर्तमान समय की अधिकांश प्रांतीय भाषाएं संस्कृत से ही से ही निकाल निकली सॉरी निकली हैं, ला का हो पाएगा, और इसलिए स्वभावतः इनमें संस्कृत के शब्द बहुलता से पाए जाते हैं। पूर्णविराम। ऐसी अवस्था में अधिकांश भारतवासियों के लिए अंतर प्रांतीय, तो तरदर के लिए ना की व्यंजन रेखा को कर दिया डबल और प्रांतीय शब्द इसी में ऐड कर दिया, अंतर प्रांतीय भाषा के रूप में ऐसी ही भाषा अधिक। अब देखिए शब्द है ग्राह है, तो अधिक हमने लिखा यहाँ पर ऐसी भाषा अधिक ग्राह, तो ग्राह में हा और सुविधाजनक, देखिए सुविधाजनक, और इसी में हमने लिख दिया, या तो आप इसी से मिला दीजिए होगी, या फिर आप सेपरेट लिख सकते हैं, जिसमें संस्कृत के शब्द, संस्कृत के शब्द काफी का हमारा शब्द चिन्ह है हो, हमें दुख के साथ कहना यहाँ पर है, हमें दुख के साथ कहना पड़ता है, तो कहना का शब्द चिन्ह है पड़ता है कि जो लोग बनावटी, तो बनावटी वट के लिए ये साइन है, ठीक है, बनावटी हिंदुस्तानी भाषा का निर्माण करना चाहते हैं और इस बात पर जोर देते हैं कि उनमें बोल चाल के सरल शब्दों का ही प्रयोग हो। वे सांप्रदायिकता, तो सांप्रदायिकता के आधार पर राष्ट्रभाषा की समस्या हल करना चाहते हैं। तो ये हमने पूरा कंबाइन कर दिया, पूर्ण विराम। जैसे हल करना चाहते हैं, फिर है आपका जैसे राजनीति क्षेत्र में अल्पसंख्यकों, तो हम यहाँ पर कैसे लिखेंगे देखिए, जैसे राजनीतिक क्षेत्र में अल्पसंख्यकों को पीछे ढकेल कर केवल मुस्लिम लीग को महत्व दिया गया है, महत्व दिया गया है और उसके साथ समझौता, तो हमने यहाँ पे सम झ झा को जा से किया है, समझौता करने का प्रयत्न किया जाता है। इसी तरह, ठीक है, इस तरह में हम वहीं से बना देते हैं, इसी तरह में नीचे को लाके बनाएंगे, तो इसी तरह भाषा के क्षेत्र में केवल उर्दू वालों के साथ समझौता करने की आवश्यकता समझी जाती है, पूर्ण विराम।
अन्य प्रांतीय भाषाएं, भाषा भाषी इसी में जोड़ दो, भाषियों की सुविधा, तो देखिए सुविधा असुविधा की उनका ख्याल नहीं किया जाता है जितना कि उर्दू वालों का। मुसलमान शब्द चिन्ह है हमारा, मुसलमान कैसी राष्ट्रभाषा स्वीकार कर सकेंगे, तो स्वीकार का बनाया इसे कर सकेंगे। इसी पर हिंदुस्तान के सब हिमालयती, तो हमने यहाँ पे क्या लिखा, हिमालयती अपना ध्यान केंद्रित करते हैं, पूर्ण विराम। वे यह देखने का प्रयास नहीं करते, तो हमने लिखा नहीं, हल्का सा बाहर निकालता, करते कि वे जैसी, तो हमने लिखा वे जैसी कृत्रिम, कृत्रिम भाषा बनाने का प्रयत्न कर रहे हैं, प्रयत्न कर रहे हैं, उनको समझने, लिखने और बोलने में अनेक प्रांतों की जनता को बड़ी कठिनाई होगी। अतः अति का शब्द चिन्ह है, अतः सांप्रदायिकता के आधार पर राष्ट्रभाषा के लिए कृत्रिम हिंदुस्तानी भाषा का विकास करने का प्रयत्न त्याग, अब यहाँ पर या का शॉर्ट फॉर्म बना दिया है, कर हिंदी को ही अंतर प्रांतीय काम के लिए अग्रसर करना चाहिए और उसे ही राष्ट्रभाषा के रूप में स्वीकार करना चाहिए, पूर्ण विराम।
तो यहाँ पर हमने इसको लिखा कि उसे ही राष्ट्रभाषा के रूप में स्वीकार करना चाहिए। अब देखिए हिंदुस्तानी, तो हिंदुस्तानी का हमारा शब्द चिन्ह बना हुआ है तो उसी को हम यहाँ पर बनाएंगे। हमने लिखा हिंदुस्तानी न तो, दोनों कंबाइन कर दिए ना तो। अब देखिए जब कंबाइन करते हैं ना वर्ड को तो फिर ये मैटर नहीं करता है कि वो कहाँ लिखा है, फिर हमें ये देखना होता है कि पहले शब्द के हिसाब से ही अगले शब्द को उसमें लिंक करते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि पहला शब्द जहाँ से आपका शुरू हुआ वहीं से आप दूसरे शब्द को शुरू कर दें। तो न तो कोई भाषा है और ना उसका कोई साहित्य है। तो हिंदुस्तानी ना तो कोई भाषा है ना उसका कोई साहित्य है। गूढ़, तो हमने ग ढ़ नीचे का बनाया। विषयों का शब्द चिन्ह है को व्यक्त करने की क्षमता, अपोजिट लिया यहाँ पर, हिंदुस्तानी में नहीं, आ ये छोटा बनेगा यहाँ पर, ठीक है, और यहीं से शक्ति, पूर्ण विराम, विज्ञान, अर्थशास्त्र, तो ये विज्ञान का बनाया, यहाँ पर या के लिए ले सकते हैं अर्थशास्त्र तथा राजनीति आदि विषय पर जो ग्रंथ, अब देखिए ग्रंथ और ग्रंथकार, आपने ये शब्द पढ़ा था तो हमने यहाँ पर लिखा ग्रंथ लिखे गए हैं या लिखे जाएंगे, ग्रंथ लिखे जाएंगे, उसमें संस्कृत शब्दों का ही आश्रय, तो शामेरा या लेना पड़ेगा, पड़ेगा के लिए ये बाकी व्यंजन रेखा को ड्रॉ कर दिया, तो लेना पड़ेगा। अतः हिंदुस्तानी के विकास का प्रयत्न करना शक्ति का, अब लिखना है यहाँ पर शक्ति का अपव्यय, तो पव्यय करना होगा, उससे राष्ट्रभाषा, ऐसे भी या फिर राष्ट्रभाषा की समस्या कभी हल, अभी जहां तक है आगे ये पूरा एक वर्ड बनेगा तो ये हम फिर वहां पूरा कर देंगे इसको, कभी हल नहीं होगी, ठीक हो गया। अब हमने यहाँ पर इसको कैसे लिखा, कभी हल नहीं होगी। अब अगर मुझे इसे कंबाइन करना है तो हम कैसे लिख सकते हैं इस शब्द को, कभी हल, ठीक है, नहीं होगी। दो, अब दो पूरा नॉर्मल ही लिखेंगे हम, इसको कोई अलग फॉर्मेट नहीं बनाएंगे। दो लिपियों का सीखना अनिवार्य करना बच्चों, कर करके करना का शब्द चिन्ह है, बच्चों पर अनावश्यक, तो अनावश्यक रूप से एक भारी बोझ लादना होगा। इससे बच्चों की शक्ति और समय का क्षय होगा। किसी एक अल्पसंख्यक संप्रदाय, तो हमने यहाँ लिखा किसी एक अल्पसंख्यक संप्रदाय के तुष्टीकरण के लिए उसकी अवैज्ञानिक लिपि को लेकर देश भर के लोगों पर लादना कभी उचित अनुचित, तो ये चमिता नहीं कहा जा सकता। राष्ट्रीय दृष्टिकोण से लिपि की समस्या को हल करने का मार्ग यह है कि राष्ट्रभाषा के लिए केवल वही लिपि स्वीकार की जाए। तो अब देखिए यहाँ पे वैज्ञानिकता, तो हमने किस तरह से लिखा है यहाँ पर, विज्ञान लिखते ना, वैज्ञानिकता तथा सुगमता की दृष्टि से, दृष्टि से सर्वश्रेष्ठ हो, तो सर्वश्रेष्ठ हो। चूंकि यह प्रमाणित हो चुका है कि देवनागरी अन्य सभी लिपियों से अच्छी है, अतः राष्ट्रभाषा के लिए उसी का सर्वत्र प्रचार होना चाहिए।
तो ये पूरी हमारी जो एक्सरसाइज थी, ये हमारी मातृभाषा मातृभाषा तो नहीं कहूँगी, हमारी राष्ट्रभाषा के लिए थी, क्योंकि मातृभाषा तो सबकी अलग अलग होती हैं, जो जिस कम्युनिटी से बिलोंग करता है। ये हमारी राष्ट्रभाषा से रिलेटेड dictation की प्रैक्टिस थी। यहाँ पर कई सारे वर्डों को हमने प्रैक्टिसली मैनेज किया है, उनको शॉर्ट किया है, उनकी स्मार्ट एंड एडवांस आउटलाइन का फॉर्मेट प्रिपेयर किया है। आप इस dictation को, इस एक्सरसाइज को प्रॉपरली देखिए, इसको समझिए। इसमें कोई भी डाउट या कोई कंफ्यूजन रहता है तो आप उसको पूछिएगा, आप कमेंट कर सकते हैं, आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं जहां पर आपको इसकी प्रॉपर आउटलाइन प्रोवाइड हो जाए। तो होप ये कंसेप्ट आपको क्लियर हुआ होगा, आपको आउटलाइन समझ में आई होंगी। होप ये वीडियो आपकी shorthand स्टडीज़ में भी हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपकी shorthand स्टडीज़ में हेल्पफुल रहता है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Keep learning, keep watching, stay connecting. Have a good day.